Hi everyone welcome back to my YouTube channel कैसे हैं आप सब? Hope you all good and well आज है मेरी मम्मी का बर्थडे सिक्स सितंबर एक्चुअली ये व्लॉग मैं पहले ही शूट कर रही हूँ, पर क्योंकि फिर मेरे पास टाइम हो ना हो, मैं शूट कर पाऊँ और फिर एडिट सबसे बड़ी प्रॉब्लम होती है, मैं शूट तो कर लेती हूँ बट मैं एडिट नहीं कर पाती हूँ और उसमें मुझे थोड़ा सा टाइम लग जाता है और व्लॉग उस काफ़ी लेट आता है। इससे पहले वाला प्रीवियस व्लॉग भी जो था मेरा, वो मैंने बहुत टाइम से शूट करके रखा हुआ था बट मैंने पोस्ट बहुत लेट करा था। इसीलिए मैंने ये काफ़ी पहले मैं शूट कर रही हूँ। आज है रक्षाबंधन और ये रक्षाबंधन पे मैं शूट कर रही हूँ व्लॉग पर मैं डालूँगी मम्मा के बर्थडे पे और सिक्स सितंबर को डालूँगी। उन्हें इस इस व्लॉग के बारे में कुछ भी नहीं पता और ये व्लॉग उनके लिए सरप्राइज़ है मेरी तरफ़ से, जो कि मैं दे रही हूँ इतनी दूर से बैठे हुए उन्हें। तो फर्स्टली आज रक्षाबंधन है और ये मैं तैयार दिख रही हूँ ना आप सबको तो ये सिर्फ़ मैं एक ही शख्स के कहने पे हुई हूँ, मम्मा के कहने पे, क्योंकि यहाँ पर तो कुछ भी नहीं है, वहाँ पर तो चलो इंडिया में तो सेलिब्रेट हो रहा है और मैं यहाँ पर अकेली हूँ और ये भी अपनी जॉब पे गए हुए हैं और मैं घर पर अकेली हूँ तो क्या करती, बट स्टिल मम्मा ने कहा कि चल वीडियो कॉल करते हैं तो तैयार हो जा, तो मैं फिर मम्मी ने बोला तैयार हो जा तो मैं तो फिर कुछ एक्स्ट्रा ही तैयार हो जाती हूँ। तो जी तो मैंने अब मुझे अच्छा फील भी हो रहा है वैसे, नहीं तो ऐसे लगना नहीं था कि कुछ भी फेस्टिवल है या कुछ भी ऐसी कोई वाइब आ नहीं रही थी, बट अब तैयार हो के ऐसा लग रहा है कि हाँ सच में आज अच्छा लग रहा है मुझे। तो हर चीज़ के लिए जो मुझे मोटिवेट करते हैं ना, वो सिर्फ़ और सिर्फ मेरी प्यारी माँ है। आज भी मैं तैयार हुई हूँ अगर तो उनकी वजह से हुई हूँ, उन्होंने जब बोला तो मैं हो गई, नहीं तो मेरा कुछ मन नहीं था, मैंने बस पूरा दिन ऐसे लेटे रहना था गंदी सी शक्ल में, पर अब मुझे रेडी होके बहुत अच्छा लग रहा है। मैं बहुत ही ज़्यादा खुशकिस्मत हूँ, बहुत ज़्यादा लकी हूँ क्योंकि मेरे पास मेरी वर्ल्ड बेस्ट मॉम है और इतनी सारी बातें कर ली हैं, बट जो मुझे बोलना है वो तो मैं बोल ही नहीं रही हूँ। Happy birthday Mamma, हमेशा खुश रहो, हमेशा हंसते रहो, हमेशा मुझे मोटिवेट करते रहो, हमेशा मेरे साथ रहो। तो बस बोलना बहुत कुछ है, बट जब मैं कैमरा ऑन करती हूँ तो मेरे से कुछ बोला नहीं जाता, पता नहीं क्यों, बट इतना कुछ मुझे बोलना है ना कि मतलब अगर मैं ये एक घंटा दो घंटे या फिर पूरा दिन भी बोलती रहूँगी ना तो भी कम रह जाएगा, क्योंकि क्योंकि वर्ल्ड बेस्ट मॉम है मेरे पास यार। मतलब कि उनकी तारीफ़ मैं क्या करूँ, मतलब उनकी तारीफ़ तो सारे लोग करते हैं, तो मेरी तारीफ़ तो बहुत ही कम पड़ जाएगी। She push me so many times, जब भी मैं डाउन होती हूँ, जब भी मैं कुछ प्रॉब्लम में होती हूँ, तो उनके पास हर एक चीज़ का सोल्यूशन होता है, हर एक चीज़ का तरीका होता है। अगर मैं गुस्सा हूँ वो मुझे रिलैक्स कर देते हैं और मतलब एकदम से काम कर देते हैं। मतलब कि अगर मैं किसी चीज़ के बारे में उन्हें बता रही हूँ और उस चीज़ पे मैं गुस्सा हो रही हूँ तो बट नहीं, वो मुझे ऐसी चीज़ें बोलते हैं कि लाइक सीरियसली मेरा गुस्सा शांत हो जाता है और फिर जब मैं उसके बारे में सोचती हूँ तो फिर मुझे लगता है कि यार हाँ ये सही कह रहे थे। यहाँ पर भी सर्वाइव कर पा रही हूँ तो सिर्फ उनकी वजह से ही कर पा रही हूँ, नहीं तो मुझे नहीं लगता कि मैं कर पाती कभी। कि आज मैं जहाँ पर हूँ वो अपनी मम्मी की वजह से हूँ और ऑब्वियस है my husband, but still मैं आज जो मेरी पर्सनालिटी है, आज मैं जैसी दिखती हूँ, आज मैं जैसे बोलती हूँ, वो सब कुछ मुझे ऐसा लगता है कि मेरी मम्मी ने मुझे सिखाया है, एवरीथिंग। ये मैं कैमरा पकड़ के ये सब कुछ बोल रही हूँ तो उनकी वजह से बोल पा रही हूँ, क्योंकि जो उन्होंने मुझे कॉन्फिडेंस दिया है वो मुझे नहीं लगता कि मुझे किसी ने भी दिया है आज तक। ऑब्वियसली सबके मम्मी पापा ऐसे करते हैं, बट नहीं, मुझको लगता है कि मेरी मम्मी स्पेशल है और हर चीज़ में उन्होंने मेरा साथ दिया है, हर छोटी सी छोटी चीज़ में उन्होंने मेरा साथ दिया है। वो मुझे बोलते ज़रूर है कि ये गलत है, बट स्टिल वो फिर भी मेरा साथ दे देते हैं। उन्हें भी पता है कि मैं सही हूँ, वैसे तो मैं सही होती हूँ, बट हाँ फिर भी अगर मैं गलत हूँ तो वो मुझे गलत बोलते हैं कि हाँ ये चीज़ गलत है। आपके कुछ पेरेंट्स होते हैं कि जो सही और गलत में भी आपका साथ दे देते हैं, बट नहीं, वो मेरा कभी भी सही गलत में साथ नहीं देते हैं। वो मुझे हमेशा बोलते हैं कि ये गलत है और इस चीज़ को नहीं करना, ये चीज़ सही है, इसको करना है, रिपीट नहीं करनी चीज़ें। और I think मैं मैं ना हर एक छोटी सी छोटी चीज़ अपनी मम्मी से पूछ के करती हूँ कि मुझे क्या करना चाहिए। आज <laughs> मैंने जो कपड़े पहने हैं ये भी उनकी उनसे उनसे पूछ के पहने कि ये सही है, <laughs> क्योंकि ऑब्वियसली कहीं जाना नहीं था, तो उन्होंने कहा हाँ ये सही है। और मतलब मैं डेली अगर मुझे कहीं जाना होता है तो मैं उनसे पूछती हूँ कि मैं क्या पहनूँ क्या ना पहनूँ। अभी तक स्टिल अभी तक वो चीज़ होती है। पहले की बात थी कि हाँ ऐसा होता था, बट नहीं अभी भी होता है ऐसा कि मुझे पूछना पड़ता है कॉल पे कि मैं क्या पहनूँ, मैं क्या पहनूँ, कौन से कपड़े पहनूँ, <laughs> कौन सी ज्वेलरी पहनूँ, क्या करूँ क्या नहीं करूँ। और ये मेरी हमेशा रहेगा, ये कभी भी मैं चेंज नहीं कर सकती हूँ और मेरे से नहीं हो पाता, क्योंकि मुझे जो हमेशा सही सजेशन देता है वो सिर्फ एक ही इंसान है, वो मेरी माँ है। अगर मुझे कोई प्रॉब्लम होती है, अगर मैं उनके पास जाती हूँ तो वो प्रॉब्लम मेरी सॉल्व ऐसे हो जाती है, मतलब कि आपको रियलाइज़ भी नहीं होता कि वो प्रॉब्लम थी, कैसा होता ही नहीं है कि वो प्रॉब्लम थी। मतलब उनका जो पॉजिटिव नेचर है, इतना पॉजिटिव कि मैं इतनी पॉजिटिव थी नहीं, उनका इतना पॉजिटिव नेचर है कि मैं बता नहीं सकती हूँ कि अगर आप नेगेटिव हो भी ना तो आपको दो मिनट में पॉजिटिव कर सकते हैं। सिंगल मदर होने के बाद भी उन्होंने मेरे लिए इतना कुछ करा है ना कि मैं बता नहीं सकती हूँ। मेरी मुंह से चीज़ निकलती नहीं है और वो मेरी पूरी कर देते हैं। अभी भी स्टिल मैं उन्हें कुछ बोलती हूँ कि मुझे चाहिए तो वो अभी भी कर देते हैं। मेरी शादी हो चुकी है बट स्टिल अब अभी भी वो ऐसे हैं कि अगर मैं उन्हें बोलूँगी कि मुझे ये चाहिए तो आज वो मेरे पास होगा। तो लाइक ये चीज़ मेरी पहले पापा करते थे कि मैं मैं जो बोलती थी वो उसी टाइम हो जाता था बट मेरे पापा के जाने के बाद मम्मा ने मतलब मुझे किसी चीज़ की कमी नहीं आने दी, मुझे इतनी तारीफ़ करूँगी ना उतनी कम है, क्योंकि उन्होंने मेरे लिए बहुत कुछ करा है और मुझे हर टाइम मोटिवेट करा है, हर टाइम डीमोटिवेट कभी भी नहीं करा मुझे कि यार एक होता है कि हाँ अभी भी अगर मैं अभी की बात करूँ, मैं वैसे अभी की ही बातें सारी कर रही हूँ, प्रीवियस बातें नहीं, पुरानी बातें मैं नहीं कर रही हूँ, रिसेंटली की कि मुझे she motivates me so much मतलब कि लिमिट ही नहीं है वो मतलब मुझे कभी भी डीमोटिवेट करते ही नहीं है कि नहीं ये नहीं हो पाएगा, ये तो तेरे से हो जाएगा, ये तो कर सकती है, ये ऐसा है वो ऐसा है। लाइक मतलब उनके पास वो हर एक चीज़ होती है जो मुझे सुननी होती है, जो हर एक इंसान को सुननी होती है, वो उनके पास हर बात होती है कि वो मुझे कभी भी डीमोटिवेट नहीं करते हैं, हमेशा मुझे मोटिवेट करते हैं और हमेशा मुझे आगे बढ़ने की बोलते हैं और मैं आगे बढ़ भी रही हूँ उनकी वजह से। ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ होती है कि आपके पास कोई ऐसा मोटिवेट करने वाला इंसान होना चाहिए हर टाइम कि आपको वो मोटिवेट करता रहे, आपको आगे बढ़ने के लिए बोलता रहे, पुश करता रहे। अगर मुझे पुश करा है हर चीज़ के लिए तो भी मेरी मम्मा ने करा है कि हाँ, अगर मैंने ये व्लॉगिंग स्टार्ट करी थी, जब ये स्टार्ट करी थी तब मुझे मम्मा ने बहुत इंकरेज करा था कि तू कर सकती है, तेरे से हो पाएगा। तो मैंने अगर आज मैं व्लॉग्स बेशक मैं एक्टिव <laughs> नहीं रहती हूँ इन सब चीज़ों पे, वो उन्हें इस बात पे भी वो मुझे बहुत बोलते हैं, बट वो मेरे से हो नहीं पाता, अब मैं नहीं कर पाती हूँ। बट हाँ, मैंने एक टाइम पे था कि मैं कर रही थी रेगुलर, पर स्टिल अब वो मेरी बीच में से टूट चुका है। बट वो रोज़ तब भी मुझे रोज़ बोलते हैं कि तू व्लॉगिंग कर, व्लॉगिंग कर, व्लॉगिंग कर। तो मैं ट्राई करती हूँ कि मैं करूँ और मैं करूँगी भी। पर yes I am trying my best and मतलब चाहती हूँ कि मैं अपनी मम्मा जैसी बनूँ। uh, मैं ट्राई करती हूँ कि मैं उनके जैसी बनूँ, क्योंकि उनके जैसा बनना लाइक इतना अच्छा इंसान, इतना अच्छा एक पर्सन, एक इतनी अच्छी एक माँ, एक इतनी अच्छी डॉटर, एक इतनी अच्छी वाइफ, एक इतनी अच्छी हर एक चीज़, she is perfect, she is perfect, मतलब एकदम जिसको बोलते हैं ना परफेक्ट, वो है वो। मतलब उन्हें हर चीज़ में नंबर वन, मेरे लिए वो नंबर वन है और हमेशा नंबर वन पे ही रहेंगे। और मैं चाहती हूँ कि मैं उनके जैसी बनूँ और आई ट्राइंग my best कि मैं उनके जैसी बनूँ। और जो दिल है वो इतना प्योर है, इतना प्योर सोल है कि मैं जितना मर्जी कोशिश कर लूँगी ना शायद मैं नहीं बन पाऊँगी। और जो उन उनमें उन्हें गुस्सा ही नहीं आता यार, सबसे बड़ी बात है कि उन्हें गुस्सा ही नहीं आता, और जब आता है तो बहुत डेंजरस आता है। ऐसी बात नहीं कि मेरी मम्मी को गुस्सा नहीं आता, बट बहुत लंबे, मतलब ऐसे नहीं है कि बहुत जल्दी आ जाता है, काफ़ी टाइम बाद आता है। और मेरा गुस्सा ऐसा है कि मेरे को तो दो मिनट में गुस्सा आ सकता है। कोई भी मुझे और मतलब थोड़ा सा भी इरिटेट करता है या कुछ भी करता है तो मेरे को गुस्सा ऐसे आ जाता है। चुटकियाँ बजाती मेरा गुस्सा है, मेरा ऐसा गुस्से का मीटर है। और ये भी है कि मेरे काम भी बहुत जल्दी हो जाती हूँ बट वो काम भी बहुत जल्दी हो जाती है, उन्हें गुस्सा भी नहीं आता और अगर आता है तो बहुत ज़्यादा आता है <laughs> बट स्टिल वो तभी काम हो जाती हैं। मैं कह रही हूँ ना कि मैं जितनी तारीफ़ करूँगी उतनी कम है। तो ये एक छोटा सा व्लॉग आपके लिए मम्मा, और I hope आपको ये व्लॉग अच्छा लगा हो। और मैं कह रही हूँ जितनी तारीफ़ करूँगी उतनी कम है, पर yes I love you so much. एक छोटा सा सरप्राइज़ है मेरी तरफ से, ये भी था एक सरप्राइज़, पर ये भी व्लॉग था जो ये उनके लिए सरप्राइज़ ही होगा जब वो देखेंगे कि अच्छा ये मैंने इतनी सारी <laughs> बातें बोली हैं। और आ, मुझे पता है कि वो इमोशनल भी हो जाएंगे ये व्लॉग देख के, और मुझे आपका रिएक्शन भी चाहिए इस व्लॉग पे कि आपको ये कैसा लगा। और एक छोटा सा सरप्राइज़ मेरी तरफ से और है। जब भी मैंने सोचा था, ये अभी तक किसी को नहीं पता कि जब भी मैंने सोचा था कि मैं पैसे कमाऊँगी तब सबसे पहले मैं अपनी मम्मा को कुछ गिफ्ट करूँगी, और वो गिफ्ट भी मैंने पहले से ही बहुत बहुत ही पहले से सोच के रखी हुई थी। ये नहीं है कि ये आपका बर्थडे है और ये आपके बर्थडे की गिफ्ट है, ऐसा कुछ भी नहीं है। ये आपके बर्थडे की गिफ्ट नहीं है। बर्थडे की गिफ्ट देखेंगे जब, बर्थडे की गिफ्ट तो मैंने आपको कभी भी नहीं दी <laughs> तो अब क्या देनी है। बट हाँ, जब भी मैंने सोचा था कि मैं जब पैसे कमाऊँगी, जब मेरी फ़र्स्ट सैलरी आएगी तो मैं आपको एक गिफ्ट लेके दूँगी। और मैंने सोचा था कि आ, मैंने सोचा नहीं था कि मेरे इतने ज़्यादा पैसे आएंगे, मेरी फ़र्स्ट सैलरी इतनी ज़्यादा होगी। अब वो तो मैं आपको बताऊंगी नहीं कितनी है, बट हाँ मैंने इतना नहीं सोचा था कभी भी कि मेरे इतने पैसे आएंगे। और मैंने सोचा था कम से स्टार्ट होगा और मैं फिर जोड़ के आपको दूंगी। फ़र्स्ट तो पूरी रखूँगी रखूँगी, then जब आएगी तब करके रखूँगी, बट नहीं, अब मेरी उतनी आई है तो मैं आपको एक छोटी सी गिफ्ट दे रही हूँ अपनी तरफ से। और जैसा मेरी यूट्यूब की फ़र्स्ट इनकम आएगी जब, उससे मैं आपको दूंगी, बट वो नहीं हुआ। मैं यूट्यूब पे इतना फोकस ही नहीं कर पाई कि मेरा यूट्यूब चैनल मोनेटाइज ही नहीं हो पाया कि मैं आपको उससे मेरे को पैसे आए, उससे मैं आगे बढ़ ही नहीं पाई इतना। बट स्टिल एक दिन ऐसा होगा ज़रूर कि मैं मेहनत करूँगी और मैं यूट्यूब के पैसों से भी आपको एक गिफ्ट लेके दूँगी। डेफिनेटली मुझे पता है कि ये होके रहेगा और ये मैं करके ही रहूँगी, क्योंकि मैं कुछ मैंने जो सोचा होता है वो मैं चीज़ें करके रहती हूँ। और मोटिवेट करने में तो मेरी माँ मेरे पास है ही है, मुझे हर टाइम मोटिवेट करने के लिए हर चीज़ को पता लगेगा कौन सी गिफ्ट है। आगे व्लॉग पूरा देखो, काफ़ी लंबा व्लॉग है ये, बट हमारी बातें कभी ख़त्म ही नहीं होती। आपकी बात ख़त्म हो जाती है कि आप कितनी बात कर लोगे, बट हमारी बातें ख़त्म ही नहीं होती। हमें टाइम देखते हैं तब लगता है कि ओह अच्छा इतना टाइम हो गया, अब तो फ़ोन काटना पड़ेगा, ऐसा होता है। और she is my best friend यार, मतलब कि हर चीज़ में उनको अपनी, हर चीज़ में उनके साथ अपनी शेयर कर सकती हूँ, हर एक चीज़। और वो भी मेरे से अपनी, मेरे से अपनी सारी बातें शेयर कर लेते हैं। सो, हम दोनों एक दूसरे के बेस्ट फ्रेंड्स हैं for friends forever happy birthday Mamma. I miss you so much. I miss my Kaku and I love you so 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 much. Every single second I miss you. I know that कि मुझे थोड़ा सा हिम्मत रखनी है, थोड़ा सा हौसला रखना है, जो कि मैंने रखा हुआ है, बरकरार रखा हुआ है। मैं कभी भी नहीं बोलती कि मुझे आपकी याद आ रही है, बट ऐसा नहीं है। Every single second miss you so much कि मैं बता नहीं सकती हूँ, बट स्टिल मैं अपने ऊपर बहुत ही ज़्यादा कंट्रोल करके रखती हूँ कि नहीं, आपको शो नहीं होने देना। But yes I love you so much and I miss you so much and once again happy birthday और।